Welcome to talk साथ दोस्तों UPSSSC की तरफ से आज फिर नोटिस जारी किया गया है, एक OFFICIAL NOTICE जारी किया गया है और ये शुद्धि पत्र जारी किया गया है। आप देख रहे हैं संडे है आज, फिर भी नोटिस जारी किया गया है और UPSSSC किस कदर अब काम में जुटा हुआ है क्योंकि ऊपर से आदेश है। तो आइए आप लोगों को पूरी जानकारी दी जाएगी वीडियो के माध्यम से। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को, देखते हैं क्या इसमें। तो दोस्तों UPSSSC काफ़ी अपने क्षमतापूर्वक काम पे लगा हुआ है क्योंकि ऊपर से आदेश है एएनएम की भर्ती को पूरा कराने के लिए तय समय पे बहुत ही जल्दी से जल्दी इस भर्ती को पूरा कराने के लिए यहाँ पे जो है कार्य किया जा रहा है कि। और आप देख सकते हैं यहाँ पे डेट पड़ी हुई है चार जून, जो कि कल मतलब कल की डेट है, आज है पाँच जून, ठीक है ना। तो ये कल का नोटिस है जो कि वेबसाइट पे आज अपलोड किया गया है, ये पहले नोटिस नहीं था। तो ये शुद्धि पत्र है दोस्तों, इसके बारे में आप लोगों को बता देता हूँ पढ़ के, क्योंकि एएनएम भर्ती से संबंधित है। आप देख सकते हैं आयोग का विज्ञापन संख्या दो परीक्षा 2021 स्वास्थ्य कार्यकर्ता मुख्य परीक्षा की लिखित परीक्षा के आधार पर अभिलेख परीक्षण हेतु चिन्हित किए गए सत्रह हजार सात सौ तेरह अभ्यर्थियों को अभिलेख परीक्षण दिनांक नौ छः दो हज़ार बाईस से अठारह छः दो हज़ार बाईस तक आयोजित किए जाने संबंधी आयोग की आवश्यक सूचना संख्या इतने दिनांक एक छः दो हज़ार बाईस का संदर्भ ग्रहण करें। आयोग की उक्त सूचना दिनांक एक छः दो हज़ार बाईस के परिशिष्ट की सारणी के क्रमांक दो के अंतर्गत आयु सीमा जो निर्धारित आयु सीमा अर्थात दिनांक एक जुलाई 2022 को 18 वर्ष से 40 वर्ष के मध्य में शिथिलता हेतु वांछित वांछित अभिलेख अंकित हो गई है। तो उपर्युक्त के स्थान पर अब आयु सीमा निर्धारित आयु सीमा अर्थात दिनांक 1 जुलाई 2021 को 18 वर्ष से 40 वर्ष के मध्य में शिथिलता हेतु वांछित अभिलेख पढ़ा जाए और उक्त परिशिष्ट की शेष सूचनाएं यथावत रहेंगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एएनएम की जो भर्ती है इसके लिए अब जो है ये आयु सीमा जो निर्धारित की गई थी, पहले निर्धारित की गई थी आप लोगों की ये जो डेट है एक जुलाई 2022, एक जुलाई 2022 से निर्धारित की गई थी और अब ये आप देख सकते हैं एक जुलाई 2021 से निर्धारित की गई है। तो यहाँ पे आयु में ये बदलाव किया गया है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट नोटिस है उन लोगों के लिए जिन्होंने अप्लाई किया है एएनएम भर्ती के लिए, और जो लोग मतलब बॉर्डर पे बैठे हैं इस मतलब अपनी एज को लेके, तो उनके लिए यहाँ पे ये काफ़ी बड़ी खबर है। तो आप लोग उन तक ज़रूर ये वीडियो शेयर कर दें और आप लोगों को वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे और वीडियो पाने के लिए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, नमस्कार।